Hello Kedits, कैसे हो आप लोग? आज अपन सैनिक स्कूल, जो कि इंडिया का एक प्रस्टीजियस स्कूल है, उसकी फीस स्ट्रक्चर की बात करेंगे कि आप कब payment करना पड़ता है, कैसे payment करना पड़ता है, कौन-कौन सा method है, क्या cash चलता है या cash नहीं चलता, ये सारी बाते अपर आज detail में करने वाले हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि इंडिया में total 33 सैनिक स्कूल हैं अभी, और 100 खुलने वाले हैं, तो बहुत good news है कि upcoming years में 100 और सैनिक स्कूल अपने लियोंगे, और बहुत सारी seats बढ़ जाएंगे, लेकिन right now 33 सैनिक स्कूल हैं, तो सबसे पहले जो सवाल आता है, कोई सहर बहुत महंगा होता है, तो कोई सहर बहुत सस्ता होता है, तो obviously वो effect आपके सैनिक स्कूल की fees में भी देखने को मिलेगा, अब जैसे अगर आपन structure की बात करें, तो structure एकदम सेम है, हर पूर 33 सैनिक स्कूल का structure is एकदम सेम, एकदम डिट्टो सेम होता है, ठीके कि हाँ ये admission fees, ये caution fees लेना है, ये tuition fees लेना है, सब, लेकिन उसमें थोड़ा बात amount का variation हो जाता है, जो कि बहुत ज़ादा नहीं होता है, जो मैं भी आपको बताऊँगा, दूसरी बात मैं जो आज आपको fees बताने वाना हूँ, ये first year के लिए है, first year जब आप admission ले रहे हैं, उसम admission fees, इस caution money, ये सब extra होता है, है ना, तो वो सब add करके आपका first year ज़्यादा होता है, second, third year से आपको उतनी fees देनी नहीं पड़ती, तो मैं कुछ-कुछ states का आपको example दोगा, कि भी है किसमें कितनी ज़्यादा है, कितनी काम है, कितने से कितने के बीच में vary करता है, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं, tuition fee की, जो tuition fee है, मतलब जो आपकी पढ़ाई लिखाई के लिए जो fees है, जो आप classes जा रहे हो, उसकी जो tuition fees है, वो पूरे इंडिया के 33 सैनी की स्कूल में vary करती है, 70 से 90 के बीच में, 70 से ज्यादा 90 से कम, 90 नहीं पहुंसती, 87, 88, 75, 76, ऐसे लेकर के 78, 80, इसके आसपस आपके tuition fee होती है, तो ये tuition fee हर सैनी की स्कूल में 70 से 90 के बीच में होती है, फिर उसके बाद आपका caution money होता है, dietary charges होते है, extra job, clothes पहनते हो, उसके होते हैं, और आपको हर मैंने scholarship बोल रहा हूं, मैं आपको pocket money मिलती है, उस pocket money की वीफी सोती है, तो ये सब कुछ मि होते हैं, उनके हिसाब से अगर आप देखो तो, तो जो उसकी पूरी की पूरी fees है, वो मातरा की 1,20,000 से 1,50,000 के नदर वेरी करती है, पूरे 33 सेनी की स्कूल, max to max, 1,50,000 आपका जाएगा, minimum to minimum, 1,20,000 आपको पे करना पड़ेगा, अब कुछ states के, अगर मैं आपको बात हूँ, ये total, overall आपको जो total हर चीज, extra fees, miscellaneous fees, सब कुछ मिला करके जो fees होती है, first year के इसाब से वो fees है, जिसमें tuition fees भी आ गई, आपका dietary fees भी आ गया, आपका clothing भी आ गया, आपका सब कुछ आ गया, आपकी pocket मेनी भी आ गई, सब कुछ, तो जिसे तिलया की 1,31,500 है, वीजाप 50,000 के बीच में सारी fees आ जाती है, जिसमें सब कुछ included है, आपका कपड़ा, रहना, जो uniform school की, सब कुछ, खाना, पीना, tuition fees, सब कुछ आगे, tuition fees मतलब जो अलग से सामको tuition होती ही वो नहीं, पूरा आपकी total पढ़ाई का, जो tuition कर्च होता है, उसको बोला जा रहा है, तो आपक 1,20,000 से लेकि 1,50,000 के बीच में आपको बढ़ेगी, अब ये पूरा का पूरा fees आपको starting में ही pay करना पड़ता है, या आप उसको installment में pay कर सकते है, वो हर सहनी की school का अलग-अलग रहता है, तो आप जाकर के सहनी की school के लिए apply के हो, उसकी original website में जाकर के आप देख सकते हो, और एक और चीज़ अगर मैं आपको बात बताऊं, तो payment mode सिर्फ और सिर्फ online SBI का portal, ठीक है, या फिर demand draft, demand draft भी हर जगा है की नहीं, I am not sure, but maximum जहां जगाओ का, maximum psychic school का जब मैंने fee structure निकाला था, उसमें मैंने पूरा proper read किया, तो उसमें ये दोनो payment option तो थे, हाँ, cash या check, बि maximum ये ही use किया जाता है, और ये ही prefer किया जाता है, कि आप online SBI portal में जाओ, और वहाँ पर जाकर के आप payment करो, आपको online SBI की portal जो है, वो आपको हर psychic school की website में मिल जाएगी, तो आपको tension लेने की कोई बात नहीं है, या आप demand draft के through भी payment कर सकते हो, उन website में देख कर गेगी, हाँ, demand contract accept है कि नहीं, बढ़ हाँ, cash और check एकदम भी accept किसी भी psychic school में नहीं किया जाता है, और आपको पूरा pre-installment देना परता है, मतलब पूरा पहले ही एक बार में या दो बार में, दो installment में, या तीन installment में, बट पूरा का पूरा पहले ही आपको fees पे करनी परती है psychic school में, ठीक है, तो ये सारी बात है थी, आपके इस fees payment को लेकर के 2023 के लिए अलगस ऐसा कुछ news नहीं है कि बहुत बढ़ेगी या कम होगी कुछ भी नहीं, तो अपन वही मानते हूँ चलते हैं कि 120,000 से 150,000 जो आपको पहले पढ़ता था, 2021-2022 में, वही fees आपको लगीगी, ओके, चलो, तो I मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको और क्या information चाहिए, सैनिक स्कूल से related या कोई भी स्कूल से related तो मैं आपके लिए वह यहां पा नेकर क्या हूँआ, ठीक है, फिर मिलूँगा आपसे अगली class में, तब तक के लिए हसते रहो, मुस्कुराते रहो, और देखते रह जै हिंग, बाई बाई, टेक केर.